हेलो एवरीवन, आज बनाते हैं कुछ डिफरेंट स्टाइल में कोफ्ता रेसिपी, जो कि बनने वाली है बहुत ही डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स के साथ और खाने में भी बहुत होने वाली है मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो इसके लिए हमें चाहिए मूंग दाल। ओवरनाइट इसको भिगो के रखना है। भिगोने के बाद इसको अगले दिन हमें पीसना है मिक्सी के जार में। और अब हमें एक पेस्ट बनाना है, उसमें कुछ हरी मिर्च डालनी है पाँच से छः और चार पाँच लहसुन की कलियाँ, और उसको हमें पीस लेना है अच्छे से। और जो हमने बैटर बनाया है मूंग दाल को पीस के, उसमें हमें इसको ट्रांसफ़र कर लेना है और इसको अच्छे से हमें एक ही तरफ हिलाते हुए मतलब बीट करते जाना है। अगर आपके पास बीटर है तो बीटर की हेल्प से करें। और इसमें एक चम्मच नमक डाल लें और सोडे वगैरह की आपको ज़रूरत होगी नहीं, इसको जितना बीट करोगे उतना अच्छा रहेगा। और तड़के के लिए हमें चाहिएगा एक बड़ा प्याज और चार से पाँच छोटे टमाटर और चार लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा अदरक। और हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे, उसी में ही सारी इस सारी चीज़ें हम चॉप कर लेंगे, प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक। इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे जितनी भी हमने लिए हैं। इसके दो टमाटर मुझे एक्स्ट्रा लग रहे थे तो मैंने उनको छोड़ दिया, मतलब जितने मेरे मिक्सी के जार में आए उतने ही मैंने लिए हैं। और इसको अच्छे से मैंने बिल्कुल फाइन मतलब मिक्सी में पीस लिया है। और ये देखो हमारा जो बैटर है वो भी बिल्कुल रेडी है। और अब हम एक कढ़ाई में ऑयल चढ़ा लेंगे, इसको थोड़ा सा गर्म करेंगे। और ऑयल ना मतलब बहुत तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, नॉर्मल गर्म होना चाहिए। और अगर आप चाहो तो स्पून से भी डाल सकते हो, हाथ से भी डाल सकते हो, बट मैंने छोटे-छोटे बनाए हैं तो इस वजह से मैं इनको हाथ से ही डालना ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो अब इसको एक एक करके डाल लेंगे और अच्छे से सिकने देंगे कि ये अंदर से भी पक जाए, अंदर से कच्चे ना रहें, इस वजह से इनको अच्छे से पकने देंगे। ऑयल तभी हमारा ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा तेज़ गर्म होगा, हमारे जो कोफ्ते हैं वो बाहर से तो पक जाएंगे बट अंदर से वो थोड़े बहुत कच्चे रह जाएंगे। इस वजह से हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही रखना है इसको, मतलब बिल्कुल सिम नहीं रखना, बिल्कुल हाई नहीं रखना, बीच बीच में हमें मीडियम करते रहना है इसको। और अगर मीडियम पे ही रखोगे तो बहुत ज़्यादा बेटर है। तो अच्छे से हम इसको पका लेंगे। और जो हमने बैटर बनाया है उस मतलब बैटर हमने ऐसा बनाया है कि इंस्टेंट वाली हम कोफ्ते की सब्ज़ी बना रहे हैं आज, जो करीबन 10 से 15 मिनट के अंदर तैयार हो जाएगी। तो अभी सारे जो हमारे कोफ्ते हैं वो तैयार हो चुके हैं। इनको थोड़ा बहुत ही ब्राउन करना है, मतलब गोल्डन ब्राउन करना है, बिल्कुल एकदम काले काले नहीं करना है, क्योंकि मूंग दाल है तो मूंग दाल अपने आप में ही येलो कलर होती है। तो अब एक पैन ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा हम ऑयल डाल लेंगे। घी डालना चाहो तो घी भी डाल सकते हो आप। दो इसमें तेज़पत्ता डालेंगे, दो लौंग के टुकड़े, एक चम्मच जीरा, और जो हमने अपना पेस्ट बनाया था उसको इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। पेस्ट को हमें अच्छे से पकाना है कि जब तक हमारा ऑयल सेपरेट ना हो जाए। और अब हम इसमें मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर।
तीनों चीज़ें मैंने एक एक चम्मच ही ली है और नमक हम सबसे एंड में डालेंगे। आप अपने हिसाब से तीखा और मतलब कम तीखा, ज़्यादा तीखा जैसा आप लोग खाते हो, उसके हिसाब से आप कर सकते हो। तो इसको अच्छे से पकने देंगे और तब तक पकाना है जब तक कि ऑयल बिल्कुल सेपरेट ना हो जाए और ये बिल्कुल मतलब गाढ़े फॉर्म में ना हो जाए। देखो धीरे धीरे पकते पकते ना ये बिल्कुल ऐसा होता जा रहा है, पानी बिल्कुल सूखता जा रहा है। और अब हम एक कटोरी दही ले लेंगे, उसको उसी मिक्सी के जार में मैं थोड़ा बहुत सिर्फ मतलब लिटिल बिट तीन से चार सेकंड के लिए चलाऊँगी। और हमारी दही भी है, अच्छे से बीट हो जाती है थोड़ा सा चलाने से ही। और दही जब भी आप डालें तो बिल्कुल ही सिम फ्लेम पे डालें, कभी भी हाई फ्लेम पे दही को ना डालें, नहीं तो दही फट सकती है। और दही अगर गाढ़ा होगा तो बहुत अच्छा होगा, फिर क्योंकि हमें इसमें पानी भी ऐड करना होगा और दही को हम अच्छे से पकाएंगे, मसाले को बिल्कुल एकदम वैसा होने देंगे कि बिल्कुल पानी मतलब छूट जाए। अब हम इसमें नमक डाल रहे हैं क्योंकि लास्ट में ही नमक डालना है हमें कि मसाला हमारा पक जाए, उसके बाद ही हमें नमक डालना है। और देखो हमारे कोफ्ते कितने ज़्यादा स्वादिष्ट लग रहे हैं, देखने से ही बहुत टेस्टी लग रहे हैं। और अब इस टाइम पे हम लोग अपने कोफ्ते ट्रांसफ़र कर लेंगे इसके अंदर। और पहले हम कोफ्तों को मिक्स करेंगे, मसाला अच्छे से उसमें कोट हो जाए, फिर उसके बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी हम मिक्सी के जार में ही ऐड कर लेंगे, जो हमारा मिक्सी का जार है उसी के अंदर हम पानी डाल लेंगे। उसका रीज़न ये है, जो भी उसमें मसाला चिपका हुआ है वो सारा मसाला उस पानी के अंदर आ जाएगा और हमें मतलब वो सारा मसाला इसके अंदर ही मिलेगा। और जो दही थी थोड़ी बहुत, वो हल्का फुल्का आपको दिख रहा होगा वाइट वाइट वो लगी हुई है, वो दही है, बट टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें खूब सारा अच्छे से पानी डलेगा। रीज़न ये है कि आपको कोफ्ते थोड़े सॉफ्ट करने के लिए पानी इसमें ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा। और अब हम डालेंगे इसमें कस्तूरी मेथी। आप धनिया भी डाल सकते हो, बट कस्तूरी मेथी जो है वो फ्लेवर देती है, इस वजह से मैं कस्तूरी मेथी ऐड कर रही हूँ इसमें। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको उबलने देंगे करीबन पाँच से आठ मिनट तक। इसको तेज़ आंच पे उबलने देंगे। आप ढक के पकाना चाहो ढक के भी पका सकते हो, बट इसको ओपन करके पकाओगे तो वो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर देगी। तो इसी करके मैं इसको ओपन करके पका रही हूँ और पाँच से आठ मिनट के अंदर ही बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आप इसको रोटी के साथ, नान के साथ, इनफैक्ट आप राइस के साथ भी इसको खा सकते हो। ये मतलब सावन की रेसिपी है मेरी, क्योंकि सावन में कढ़ी नहीं बनाते हैं, इस वजह से मैंने ये वाली रेसिपी ट्राई की है। आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.